Hello learners, welcome to our channel EDUWIZ PAWAN. I hope आप लोग सभी को अच्छे होंगे। आज हम लोग Jharkhand Council of Educational Research and Training की ओर से जारी किया गया first term exam session 2021 से 22 के क्लास 11, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, क्लास 11 का model question set 2 elective English model question paper, ठीक है, जो जारी किया गया है उसका हम लोग प्रैक्टिस करने वाले हैं, ठीक है। ये सेट 2 है क्लास 11 Elective English, ठीक है, ध्यान दीजिएगा Elective English का है। इंस्ट्रक्शंस आर सेम, सारे क्वेश्चंस जो हैं आप लोगों के कंपलसरी हैं, ठीक है। टोटल क्वेश्चंस जो हैं 40 हैं और सभी के लिए एक मार्क्स दिए गए हैं और आपको करेक्ट ऑप्शन सेलेक्ट करना है और रॉन्ग आंसर के लिए आप लोगों को मार्क्स डिडक्ट नहीं किया जाएगा। Okay, these are the general instructions. आइए हम लोग आगे सेक्शन की ओर बढ़ते हैं, ठीक है। दिस इज द पैसेज, ठीक है, इस पैसेज को हमें पढ़ना है और उसके बाद हमें जो है इसके आंसर्स को सॉल्व करना है, ठीक है। तो आप लोग पैसेज को ध्यानपूर्वक पढ़ लीजिएगा। हम डायरेक्ट क्वेश्चन आंसर सेक्शन पर चलते हैं और मैं बताते जाऊंगा कि कहाँ से पैराग्राफ से आंसर को सेलेक्ट किया गया है। ओके, पैसेज को आप लोग ज़रूर पढ़िएगा, ठीक है। हो सके आप लोगों को एग्जामिनेशन में यदि सेम पैसेज आ गया तो फिर सोने पे सुहागा हो जाएगा। और उससे पहले फर्स्ट पार्ट यदि आप लोगों ने नहीं देखा होगा Elective English का तो ज़रूर आप लोग उसे भी देख लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि आप लोगों के लिए दो ही सेट जारी किए गए हैं, set 1 set 2। सेट 1 अपलोड हो चुका है, सेट 2 का अब अपलोड होने जा रहा है। ओके, देखिएगा क्वेश्चन नंबर 1। क्वेश्चन नंबर 1 क्या बोल रहा है, the period of rainy season in India is, ठीक है, भारत में जो है वो रेनी सीजन का पीरियड क्या होता है, ठीक है। तो देखिएगा ऑप्शन आप लोगों का यहाँ June and ending in September. तो देखिएगा जून जुलाई, जून सितंबर, जुलाई सितंबर, जून अगस्त, जून सितंबर, ठीक है। तो राइट आंसर हम लोगों को यहीं पर मिल गया, कहाँ से कहाँ तक, जून से सितंबर तक। So this is the right answer, option number D is our right answer. Okay, question number 2, states experiencing rainfall above 200 to 300 centimetre are, ठीक है, कौन से स्टेट्स जो हैं वहाँ पर जो रेनफॉल है वो 200 से 300 सेंटीमीटर के आसपास रहता है, ठीक है। तो इसमें देखिएगा आप लोगों को पैसेज में देखिएगा 200 एंड 300 सेंटीमीटर के बीच में जो रहता है वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा, नागालैंड, मणिपुर, ओडिशा एंड बिहार, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शंस में हम लोगों का वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा, उड़ीसा, ठीक है, ये तो सारे हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा हम लोगों का option number D, all of these, यानी ऊपर जो भी स्टेट्स आप लोगों को दिए हुए हैं वहाँ 200 से 300 सेंटीमीटर की वर्षा दर्ज की जाती है, ठीक है। Question number 3, based on the passage, यानी पैसेज के अनुसार which area receives maximum precipitation, ठीक है, मैक्सिमम प्रिसिपिटेशन कहाँ पर किस एरिया में दर्ज की जाती है। तो मैक्सिमम देखिएगा आप लोग यहाँ 400 सेंटीमीटर का जिक्र किया गया है, जो कि आप लोगों का areas Assam, Meghalaya, Arunachal Pradesh and hilly tracts of Western Ghat बोल रहा है। And the highest rainfall in India and the world is recorded Mawsynram village at Meghalaya, ठीक है। तो देखिएगा मेघालय ऑप्शन में हम लोग का है कि नहीं, हम लोग देखते हैं क्या है मैक्सिमम प्रिसिपिटेशन सबसे ज़्यादा मिजोरम, नागालैंड, मेघालय, मणिपुर। तो मेघालय हम लोगों को मिल गया ऑप्शन में, तो राइट आंसर हम लोगों का वही हो जाएगा, option number C is our correct answer, that is Meghalaya. Okay, question number four क्या बोलता है, the average rainfall that India receives annually. ठीक है, एवरेज रेनफॉल की बात हो रही है जो इंडिया जो है एनुअली यानी वार्षिक तौर पर दर्ज की जाती है, वो 200 सेंटीमीटर, 118 सेंटीमीटर, 118 या 400 या 300 सेंटीमीटर। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आप लोगों का, जो एवरेज रेनफॉल दर्ज की जाती है वो देखिएगा आप लोगों का यहाँ पर 118 सेंटीमीटर। ठीक है, तो हम लोगों का ऑप्शन में है ये 118 centimetre, option number B. So the right answer is option number B is our correct answer. ठीक है, 118 centimetre. Question number 5, the word precipitation means. ठीक है, इसका मीन्स क्या होता है, तो देखिए कि यहाँ वर्षा की बात हो रही है तो विंड, साइडवेज, हिली, रेनफॉल। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोगों का ऑप्शन जो है डी करेक्ट हो जाएगा, रेनफॉल that is. ठीक है, option D is our correct answer. Question 6, choose the most appropriate title heading for the given passage. ये जो पैसेज आप लोगों ने पढ़ा इसका एक सुइटेबल टाइटल बोल रहा है, तो एनुअल डाटा, ठीक है, ये एग्जैक्ट नहीं हो रहा है। मेट्रियोलॉजिकल डिपार्टमेंट ये भी नहीं, precipitation in India, Western Ghats, these are the options. तो राइट आंसर हम लोगों का वही हो जाएगा जो सबसे शुरू में हमें मिला, प्रिसिपिटेशन इन इंडिया। ठीक है, option C is our correct answer. Now question number 7, again we have a paragraph. ठीक है, फिर से हम लोगों के पास यहाँ पर देखिएगा एक पैराग्राफ हमें मिल रहा है और इस पैराग्राफ को पढ़ने के बाद, ठीक है, आप लोग इसे ध्यान से ज़रूर पढ़िएगा, तभी आप 7 और 7 टू 11 जो क्वेश्चन आंसर्स हैं उसको आप सॉल्व कर पाइएगा। ठीक है, तो हम लोग डायरेक्ट क्वेश्चन आंसर्स पर चलते हैं। क्या बोलता है, where does the poet long to go. ठीक है, पोएट कहाँ जाने की इच्छा जाहिर कर रहा है, तो पोएट देखिएगा इंसफ्री जाने की इच्छा जाहिर कर रहा है। ठीक है, तो sir right answer is option number A, that is Innisfree. London, Switzerland, Brazil, इन सब का कहीं भी जिक्र नहीं किया गया है। राइट आंसर जो है वो होगा हम लोगों का Innisfree, option A is our correct answer. Question number 8, what sort of a house will the poet build. ठीक है, पोएट किस प्रकार का हाउस जो है वो बनाना चाहता है, तो देखिएगा पोएट जो है वो किस प्रकार का हाउस बनाना चाहता है, क्ले एंड वेटल्स मेड। ठीक है, टट्टर का और क्ले का, मिट्टी का, कुछ इस प्रकार से, जैसे हम लोगों का गांव देहात में आपने घर देखा होगा। तो सीमेंट ब्रिक्स ये नहीं होगा, क्ले एंड वुड, ठीक है, ये है, वुड एंड सीमेंट ये भी नहीं होगा, क्ले एंड ब्रिक्स ये भी नहीं होगा। ठीक है, so the right answer is हम लोगों का हो जाएगा क्ले एंड वुड। ठीक है, वेटल्स वर्ड यूज़ किया गया है। ठीक है, आप लोग देखिएगा वेटल्स वर्ड यूज़ किया गया है। ठीक है, तो वेटल्स कहने का मतलब ठट्ठर होता है, तो जो कि लकड़ी का, बांस का, कुछ इस टाइप का होता है, तो उसी से रिलेटेड है ये वुड। ठीक है, तो लकड़ी ही हम लोग मान लेते हैं क्योंकि एग्जैक्ट वर्ड नहीं दिया गया है, तो so the right answer is option number B, clay and wood. Question number 9, What does the poet hope to get there, ठीक है, what does the poet hope to get there, wealth, fame, peace, friends, ठीक है। लेखक जो है वो वहाँ जा रहा है तो किस आशा में वो जा रहा है, ठीक है, वहाँ उसे क्या प्राप्त होगा, कहने का मतलब तो क्या प्राप्त होगा, वेल्थ पैसा प्राप्त होगा, फेम नाम शोहरत प्राप्त होगा, ठीक है, या पीस या फ्रेंड्स या दोस्त वगैरह प्राप्त होंगे, ठीक है। तो वो देखिएगा ये भीड़ भाड़ वगैरह, ये जो चकाचौंध है, जो नाम दौलत शोहरत, ये सब उसे कुछ नहीं चाहिए, उसे क्या चाहिए, पीस चाहिए, ठीक है, मानसिक शांति चाहिए, ठीक है। तो sir the right answer is option number C is our correct answer. Question number ten, who else will live with the poet there, ठीक है, और लेखक के साथ वहाँ पर कौन रहेगा ऐसा करके बोल रहा है। तो यहाँ पर poet's father, poet's mother, poet's friend, तो ऐसे कुछ भी बात नहीं हुई है। और लेखक कैसे रहना चाहता है, ऑल अलोन, ठीक है, अकेले, ठीक है, अकेले रहना चाहता है। Again what question number eleven, what is the best thing about the place the poet wants to go, ठीक है, लेखक जो है जिस जगह पर जाना चाहता है, ठीक है, यानी वो इंसफ्री में जाना चाहता है, तो उसके बारे में बेस्ट थिंग क्या है, अच्छी बात क्या है, ठीक है, तो अच्छी बात क्या है, it is a big city, बड़ा शहर है, नहीं है, बड़ा शहर नहीं है। It is a place of many big industries, बड़े बड़े उद्योग धंधे हैं वहाँ पर चलते हैं, नहीं ये भी नहीं है। It has many places of historical interest, ऐतिहासिक महत्व के हैं, नहीं ऐसी भी बात नहीं है। तो हम लोगों का बच गया option number D, it is a place of great natural beauty, क्योंकि वो जो पोएट्री में आप लोग देखिएगा जिक्र जो किया गया है, ठीक है, जैसे बहुत सारे वर्ड है, देखिए ये देखिए पीस यहाँ पर वर्ड है, क्रिकेट सिंग्स जो झिंगुर वगैरह होते हैं, टिड्डे फतिंगे वगैरह होते हैं, ये सब जो है वहाँ पर लिनेट स्विंग्स, ये सब देखिएगा प्राकृतिक चीज़ों का वर्णन किया गया है, ठीक है। तो इसलिए क्या हो गया राइट आंसर हम लोगों का option number D is our correct answer, it is a place of great natural beauty, ठीक है, प्राकृतिक सौंदर्यता वहाँ पर है। Question number twelve, a report must be, एक रिपोर्ट जो है वो किस प्रकार का होना चाहिए, ठीक है, जजमेंटल होना चाहिए, पर्सनल होना चाहिए, क्रिटिकल होना चाहिए, ऑब्जेक्टिव होना चाहिए। तो रिपोर्ट मस्ट बी कैसा होना चाहिए, that is objective, ठीक है, ऑब्जेक्टिव पैटर्न पर होना चाहिए, ठीक है, report must be objective. Again question number thirteen, which of the following is a part of report writing, इनमें से कौन सा एक रिपोर्ट राइटिंग का पार्ट है, डेट, सिग्नेचर, सेंडर्स एड्रेस और हेडिंग और टाइटल। तो इनमें से देखिएगा सबसे जो इंपॉर्टेंट पार्ट है वो है आप लोगों का हेडिंग एंड टाइटल, ठीक है। रिपोर्ट में हेडिंग और टाइटल बहुत महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि हेडिंग को देखकर ही देखिएगा हम लोग किसी भी न्यूज़ को पढ़ते हैं, उसकी ओर अट्रैक्ट होते हैं, ठीक है, और उसी से हमें पता चल जाता है कि किस विषय में मतलब न्यूज़ छपी हुई है। Question number fourteen, conclusion in essay writing does not include, ठीक है, जब भी हम लोग एसे राइटिंग लिखते हैं तो उसमें <clears throat> जो कंक्लूज कंक्लूजन होता है उसमें क्या शामिल नहीं होता है, ऑर्डर, वार्निंग, अपील, सजेशन क्या शामिल नहीं होता है। तो इसका एक उदाहरण देकर मैं बदला बतलाना चाहूँगा। सपोज जो है ऐसे ही हम हम लोग लिख रहे हैं, वो हम लोग लिख रहे हैं आप लोगों का ग्लोबल वार्मिंग पे, ठीक है, ये जो हमारी पृथ्वी जो है गर्म हो रही है उसके ऊपर यदि हम लोग लिख रहे हैं ग्लोबल वार्मिंग के ऊपर, तो ग्लोबल वार्मिंग के ऊपर देखिएगा हम लोग जो हैं क्या कर सकते हैं, लोगों को वार्न कर सकते हैं, ठीक है, वार्निंग दे सकते हैं कि भाई पृथ्वी गर्म हो रही है इस प्रकार से। तो आप लोग थोड़ा संभल कर रहिए ऐसा करके। फिर अपील भी कर सकते हैं, ठीक है, अपील कर सकते हैं कि भाई ठीक ठाक से रहो, अच्छे से, नहीं तो फिर बहुत बुरा हाल होगा। जो आ, क्या बोलते हैं स्पीसीज जो सर्वाइव नहीं कर पाती हैं वो देखिएगा प्रकृति के साथ तालमेल नहीं बना पाइएगा तो फिर आप ख़त्म हो जाओगे। अगेन फिर सजेशन, सुझाव दे सकते हैं कि भैया पेड़ उड़ लगाओ, पानी उनी को बचाओ, इस प्रकार से हम लोग बहुत सारे सुझाव वगैरह दे सकते हैं। तो ऐसे में हम लोग ये सब इंक्लूड कर सकते हैं। लेकिन हमारा जो क्वेश्चन है वो क्या पूछ रहा है कि not include, क्या शामिल नहीं होगा, that is order. हम लोग ऑर्डर नहीं दे सकते हैं, ठीक है, ऐसे में हम लोग ऑर्डर नहीं देते हैं। Question, so the right answer is option number A. Question number 15, what indicates the arrival of the bird peacock? ठीक है, पोएट्री से रिलेटेड है ये क्वेश्चन कि क्या माने इंडिकेट्स करता है जिससे कि हमें पता चलता है कि पिकॉक पक्षी जो है वो आ रहा है, ठीक है, what indicates, ठीक है, वो उसको बता, उसकी सूचना देता है कि पिकॉक पक्षी आ रहा है। तो द विंड चेंज डायरेक्शन, हवा जो अपना दिशा बदल देती है। The steady hum of bees stops, या जो बीज मक्खी वगैरह मधुमक्खी वगैरह होती हैं ये सब जो भिन्न भिन्न करते हैं वो स्टॉप हो जाता है ऐसे करके। तो बोथ ए एंड बी और नॉन ऑफ दिस, कौन सा राइट आंसर होगा? तो इसका राइट आंसर होगा आप लोगों का बोथ ए एंड बी, यानी हवा भी अपना डायरेक्शन जो है चेंज कर देती है और जो steady hum of bees stops ये भी होता है, ठीक है। So the right answer is option number C, both A and B. Again question number 16, the peacock gathers his tail to, peacock जो है वो अपने टेल को गैदर करता है, जमा करता है, एक जगह करता है, किस लिए? डांस के लिए। डांस के समय तो वो अपने पंखों को फैला देता है, ये तो नहीं होगा। जंप करने के लिए भाई फैला के जंप नहीं करने सकेगा। बैठने के लिए, ठीक है, या टर्न अवे। तो poetry, according to the poetry right answer क्या हो जाएगा? दैट इज टर्न अवे, ठीक है, option number D is our correct answer. 17, the poet in the poem the peacock describes the beauty of the bird which symbolically refers to, ठीक है, इस कविता में लेखक ने जो है बहुत ही अच्छे तरीके से पिकॉक पक्षी को डिस्क्राइब किया है, उसकी ब्यूटी को बतलाया है, ब्यूटी ऑफ द बर्ड बोल रहा है, ठीक है, विच सिम्बॉलिकली रिफर्स टू, जो सिम्बॉलिकली रेफर कर रहा है किस चीज़ को रेफर करता है, ठीक है, आप लोगों का फ्रांस को, इंडिया को, चाइना को, पाकिस्तान को, ठीक है। तो आप लोग देखिएगा पोएट्री को पढ़िएगा तो उसमें बहुत सारे जिक्र किया गया और सबसे बड़ी बात जो उसमें जिक्र की गई है वो देखिएगा आप लोग, वहाँ पर पीपल ट्री की बात की जा रही है। तो पीपल ट्री इंगित करता है, आप लोग एक तरह से समझ सकते हो वो किस चीज़ को इंगित कर रहा है, आप लोगों का इंडिया को इंगित कर रहा है, ठीक है। So the right answer is हम लोगों का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, दैट इज क्या है, इंडिया, ठीक है। Again read the given extract and answer the questions from 14 to 16 के लिए हमें फिर से एक एक्सट्रैक्ट दिया गया है जिसे हमें पढ़ना है। एक्सट्रैक्ट क्या है वो भी पोएट्री से रिलेटेड है। Let me not to the marriage of true minds admit impediments, love is not love, ठीक है, ये शेक्सपियर की कविता है।
Which alters when it alliteration finds और bends with the remover to remove. तो ये कविता है, इसी के आधार पर आगे के क्वेश्चंस बनेंगे। क्वेश्चन क्या बोल रहा है 18, who is the poet of the poem above. इस कविता के लेखक कौन है? तो मैं बार-बार बोलता हूँ कि आप लोग लेखक का नाम, जो भी चैप्टर्स हैं उनके राइटर्स हो गए और जो पोएट्रीज हैं उनके राइटर्स हो गए, ठीक है। तो ये सब जरूर आप लोग याद कीजिएगा। तो कौन है? Sujata Bhatt, William Shakespeare, John Keats और Kamala Das. So the right answer is option number B, ठीक है। Let me not to the marriage of true minds के जो राइटर हैं वो कौन है? विलियम शेक्सपियर, ठीक है। अगेन एक्चुअली में ये क्या है, let me not to the marriage of true minds, ये एक सोनेट है, ठीक है, सोनेट इसको बोलते हैं, जो कि 14 लाइंस की एक कविता होती है। अगला क्वेश्चन भी हमारा उसी से रिलेटेड है। A sonnet is a poem of dash lines, कितने लाइन पंक्तियों की वो कविता होती है, ठीक है, 10, 12, 14, 16, ठीक है, 10, 12, 14, 16। तो राइट आंसर हम लोगों का क्या हो जाएगा, मैंने अभी बताया 14, यानी option C is our correct answer, ठीक है, 14, 14 लाइन की कविता होती है, सोनेट इज अ पोएम, ठीक है। तो ये तो हमें सिर्फ 4 पंक्तियां यहाँ पर दी गई हैं, ठीक है, लेकिन ये सोनेट जो होता है यानी पूरी कविता आप देखिएगा तो वो 14 लाइन की कविता है जिसे सोनेट बोला जाता है, ठीक है। Again question number 20, the image of an ever fixed mark is that of a, ठीक है, the image ever fixed mark बोल रहा है वो किसका है, ठीक है, ये किस पोएट्री के अनुसार, इसी पोएट्री के अनुसार let me not to the marriage of true minds के अनुसार डार्क स्पॉट को बता रहा है इमेज, या फिर मेमोरी का इमेज बता रहा है, स्टेन का या लाइट हाउस का। तो the image of an ever fixed mark is that of a light house, ठीक है, वो लाइट हाउस की भांति है, ठीक है, 20 का D right answer. Question number 21, which of the following poem is written by Wole Soyinka. Wole Soyinka ji के द्वारा कौन सी कविता लिखी गई है? मदर टंग, हॉक रूस्टिंग, ठीक है, ये बी और सी में कंफ्यूज नहीं होइएगा, आपका ये हॉक रूस्टिंग जो है एक ही कविता है, लेकिन बाय मिस्टेक बोलिए या मिसप्रिंट बोलिए, बी और सी इसे ऑप्शन बना दिया गया है, तो हॉक रूस्टिंग एक ही कविता है, ठीक है, और टेलीफोन कन्वर्सेशन और द पीकॉक, ठीक है। तो ऑप्शंस जो भी रहे आपको शब्द पे, वर्ड्स पे ध्यान देना है कि कौन सा मेरा करेक्ट है, ऑप्शन जो भी हो। तो राइट आंसर हो जाएगा वोल सोयिंका के द्वारा लिखा गया है आप लोगों का टेलीफोन कन्वर्सेशन, ठीक है, option number D is our correct answer. Question number 22, which city is mentioned in the poem the telephone conversation में किस सिटी का जिक्र किया गया? इस्लामाबाद नहीं है, लंदन, मॉस्को और दिल्ली, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, देखिएगा इसमें एक ब्लैक लेडी और एक वाइट लेडी बातचीत करते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा that is London, ठीक है, जो भी से वहाँ के सिम्बॉल्स वगैरह दिए गए हैं वो लंदन से रिलेटेड हैं। Question number 23, the conversation in telephone conversation is on tax, fare, accommodation of rent, exam date sheet, ठीक है। टेलीफोन कन्वर्सेशन में जो बातचीत होती है वो किस विषय पर होती है, ठीक है।
तो किस विषय पर? एकोमोडेशन ऑफ रेंट के विषय पे होती है। Option number C is our correct answer, ठीक है। Question number 24, the author of the story the lament is, the lament story के लेखक कौन है? ये देखिएगा शायद सेट वन में भी पूछा गया था। D H Lawrence, Anton Chekhov, Jhumpa Lahiri और मुल्क राज आनंद, ठीक है। तो आपका लैमेंट चैप्टर के जो राइटर हैं वो हैं एंटन चेखव, ठीक है। Option number B is our correct answer. Iona sitting on his box looks like, ठीक है, आयोना जो है अपने बॉक्स पर जो उसका टांगा है, घोड़ा गाड़ी है, उसके ऊपर बैठा हुआ है बॉक्स के ऊपर, ठीक है, तो वो किस प्रकार से दिख रहा है, लुक्स लाइक बोल रहा है, ठीक है। तो ये भी आप लोगों का द लैमेंट चैप्टर से ही है जो कि एंटन चेखव के द्वारा लिखा गया है। तो वो कैसा दिख रहा है, ठीक है, तो वो कैसा दिख रहा है, एक चोर की भांति दिख रहा है, थीफ की तरह दिख रहा है, फैंटम की तरह दिख रहा है, पुलिस की तरह दिख रहा है, या नॉन ऑफ दिस। तो so the right answer is जो है आप लोगों का क्या हो जाएगा, वो कैसा दिख रहा है, एक फैंटम की भांति दिख रहा है, क्योंकि वो ठंड बहुत पड़ रही है, हल्के हल्के वर्षा की फुहार भी पड़ रही है, बर्फ़ गिर रहा है, ठीक है, और वो अपनी घोड़ा गाड़ी पर बाहर पैसेंजर्स को वेट कर रहा है और एकदम ऐसे एकदम झुक के बैठा हुआ है, उम्र भी हो गई थी उसकी और दुखी भी था वो, जिसके कारण से, और एकदम स्टॉप, शरीर में कोई मूवमेंट नहीं था, ठीक है, तो एकदम लगेगा कि कोई भूत ऊत टाइप का है, चाहे फैंटम है उस प्रकार से, तो वैसा उसका इमेज था। तो ऑप्शन बी इज और correct answer. Question number 26, with whom did Iona share his feelings? Iona किसके साथ अपने फीलिंग्स को शेयर करता है, उसका जो दुख था, उसकी जो प्रॉब्लम्स थे, वो किसके साथ शेयर करता है? His wife, his daughter, his friend या द हॉर्स, ठीक है। तो देखिएगा आयोना पोटापोव जो था उसका जो दुख था वो कोई सुनने को राज़ी नहीं होता है, कोई तैयार नहीं होता है, तो लास्टली जो है वो अपना फीलिंग्स जो है वो शेयर करता है अपने घोड़े के साथ ही शेयर करता है, ठीक है, क्योंकि वो एक कैब ड्राइवर था, ठीक है, घोड़ा गाड़ी चलाता था, पैसेंजर्स वगैरह को यहाँ से वहाँ ले जाता था, तो लास्ट में वो और हमेशा वो अपने हॉर्स से ही बातें किया करता था, अपने हॉर्स को अपना दुख बताता था। उसके बच्चे का जो ज-, बहुत मतलब छोटे एज में ही मृत्यु हो गया था, बैरिन जो है उसके बेटे का नाम। Question number 27, according to Mulk Raj Anand, Mulk Raj Anand ji के अनुसार what marks the boundaries between the various classes of people, ठीक है, जो कि, अ, अलग-अलग समूह के जो लोग होते हैं उनके बीच में बाउंड्रीज खींचता है, अलग-अलग उन्हें बतलाता है, ठीक है, तो उनमें से क्या है, ठीक है, अकॉर्डिंग टू द चैप्टर, ठीक है, क्लोथ्स है, कार्स है, मोस्टेचोस है या बाइक्स है। तो so the right answer is option number C, मूछों के अनुसार। देखिएगा इसमें जो जिक्र किया गया है बहुत सारे जो हैं वो आप लोगों का लायन मॉस्टेज रखते हैं, बहुत सारे जो है आप लोगों का टाइगर मॉस्टेज रखते हैं, शिप मॉस्टेज रखते हैं, गोट मॉस्टेज रखते हैं, चार्ली चैपलिन मॉस्टेज रखते हैं, इस प्रकार से। तो इसका राइट आंसर होगा उनके अनुसार, मुल्क राज जी आनंद जी के अनुसार मॉस्टेचोस, ठीक है, option D is our correct answer. Question number 28, Charlie Chaplin moustaches is worn by, देखिए आ गया चार्ली चैपलिन मूछें किस कैसे लोगों के द्वारा रखी जाती थी, nouveau rich, lower middle class, clerks and professional man, both A and B, ठीक है, जिसमें देखिएगा आप लोगों का थोड़ा मिस्टेक किया गया है।
इसमें जो ऑप्शन, अ, जो करेक्ट है मेरा वो देखिएगा आप लोगों का लोअर मिडिल क्लास के द्वारा भी चार्ली चैपलिन मॉस्टेचेस रखा गया है और क्लर्क्स एंड प्रोफेशनल मैन के द्वारा भी चार्ली चैपलिन मॉस्टेच रखा गया है, ठीक है। ये बहुत ही फेमस पर्सनैलिटी है, शायद आप लोग जानते होंगे चार्ली चैपलिन का, ठीक है। वो चेरी पॉलिश का एडवर्टाइजमेंट में भी आते थे, छोटी मूछ रखते थे, देखिएगा एकदम, अ, जो हमारे अपर लिप्स हैं उसके बीच में, और पूरे बड़े भी नहीं होते थे, ज़्यादा छोटे भी नहीं, बीच बीच टाइप के रहते थे, ठीक है। तो ऐसे लोग जो रखते थे मूछें वो लोअर मिडिल क्लास के होते थे और क्लर्क्स एंड प्रोफेशनल मैन भी होते थे। इसलिए आप लोगों का ऑप्शन जो है देना चाहिए था बोथ बी एंड सी देना चाहिए था, ठीक है। लेकिन आप लोगों को ऑप्शन में क्या दिया गया है, बोथ ए एंड बी दिया गया है, ठीक है। तो हम लोग इसे ही मानेंगे अभी डी को, क्योंकि यहाँ पर मिस्टेक है, ठीक है। बी तो दिया ही हुआ है, इसे हम लोग, अ, सी मान लेते हैं, ठीक है। ए जो किया हुआ है उसे हम लोग सी ऑप्शन मानते हैं और इसे की, इसी, इसे ही हम लोग यानी ऑप्शन डी को ही हम लोग करेक्ट मानते हैं, क्योंकि दोनों शामिल है और ऑप्शन हमारा गलत दिया गया है, ठीक है। तो दोनों तरह के लोग चार्ली चैपलिन मूछें रखते थे, ठीक है। कंफ्यूज नहीं होइएगा, बोथ बी एंड सी होगा, ठीक है। This is right, B and C. Again come to the next question, question number 29, Khan Azam Khan claims descent from. Khan Azam Khan claim करते थे कि वो कैसे डिसेंट के हैं, यानी कैसे उनके पूर्वज हैं, किस खानदान से वो रिलेटेड हैं। Mughals, Afghans, English, none of this, ठीक है। तो खान आजम खान जो है वो किस, किसके डिसेंट बतलाते हैं अपने आप को, मुगल्स के। Option number A is our correct answer. The story the rocking horse winner starts with, ठीक है, रॉकिंग हॉर्स विनर जो स्टोरी है वो शुरू होती है पॉल के साथ, ब्यूटीफुल वुमेन के साथ, ऑस्कर के साथ या बेसेट के साथ। तो किसके साथ शुरू होती है, ए ब्यूटीफुल वुमेन के साथ शुरू होती है, ठीक है। Question number 31, the beautiful women had, वो जो खूबसूरत महिला थी उसका कितने लड़के और कितनी लड़कियां थी, dash son and dash daughters थी, ठीक है। 1 2 2 1 2 2 1 3, ठीक है, यानी एक लड़का दो लड़की, दो लड़का एक लड़की, दो दो, दो ल-, दो लड़का दो लड़की या एक लड़का तीन लड़की, ठीक है। तो टोटल देखिएगा उस, वो जो खूबसूरत लेडी थी उसके 3 बच्चे थे, जिनमें से एक जो था वो आपका बॉय था और दो जो है आप लोगों का गर्ल थी। कंफ्यूज नहीं होइएगा, ठीक है, क्योंकि फर्स्ट चैप्टर में, अ, फर्स्ट पार्ट में भी, फर्स्ट सेट में भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया कि कितने बच्चे थे, तो उसमें तो 3 हमने डाल दिया, लेकिन अभी पूछ रहा है कि कितने लड़के और कितनी लड़कियां थी, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा 1 2, ठीक है, एक लड़का था और दो लड़कियां थी। Option A is our correct answer, ठीक है। Again question number 32, which horse won the Derby race. <coughs> कौन सा घोड़ा जो है वो आपका डर्बी रेस जीता, तो कौन सा जीता, मालाबार, डेफोडिल या सिंगलिस या मिर्जा। तो इसका राइट आंसर होगा आप लोगों का मालाबार, ठीक है। मालाबार हॉर्स जो है वो डर्बी रेस जीता था, जिस पर, अ, पॉल ने बेट लगाया था और वो बेट जीत भी गया था, ठीक है। 33, originally the cost of the watch was, ठीक है, उस घड़ी की ओरिजिनली में कीमत कितनी थी, two hundred dollar, one hundred dollar या फिर three hundred dollar, four hundred dollar. तो राइट आंसर हम लोगों का हो जाएगा आप लोगों का Option A two hundred dollar, ठीक है, दो सौ डॉलर में लेखक ने वो उस घड़ी को परचेज किया था, ठीक है, two hundred dollar, option A is our correct answer. Question number thirty four, the watch made dash sound, वो घड़ी किस प्रकार की साउंड प्रोड्यूस कर रही थी? लेखक के द्वारा जो घड़ी खरीदी गई थी वो कैसा साउंड प्रोड्यूस कर रही थी? बार्किंग, विजिंग, वूपिंग या ऑल ऑफ द एबव। तो आपने देखा होगा, चैप्टर पढ़ा होगा, वो घड़ी में सारे साउंड प्रोड्यूस हो रहे थे, ठीक है। कभी मैंने क्या बोलेंगे, मैंने लेखक को डर लग रहा था, ऐसे ऐसे साउंड वो प्रोड्यूस कर रहा था, इसलिए बार्किंग भी था, विजिंग भी था, वूपिंग भी था, सभी प्रकार के साउंड वो प्रोड्यूस कर रही थी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, ये देखिए फिर से वही क्वेश्चन आ गया, how many watch makers did the author Mark Twain visit, कितने वॉच मेकर के पास मार्क ट्वेन विजिट किया, ठीक है। तो ये इसमें थोड़ा डाउट है, चैप्टर्स को पढ़ने के बाद भी ये पता नहीं चल पा रहा है, ठीक है, लेकिन चैप्टर्स को यदि आप लोग पढ़िएगा चैप्टर को ऐसे my watch, तो उसमें देखिएगा आप लोग टोटल जो है वो विजिट किया था सेवन वॉच मेकर्स के पास, जिसमें से ये टोटल है सेवन, ठीक है। तो इसमें से एक जो था वो आपका ज्वेलर था और बाकी जो छः थे वो क्या थे, वॉच मेकर्स थे, ठीक है। तो इस प्रकार से <clears throat> कोई भी ऑप्शन हमें यहाँ पर नज़र नहीं आ रहा है, ना सेवन नज़र आ रहा है, ना ही सिक्स वॉच मेकर्स के पास गया, पास गया था, एक तो ज्वेलर था, तो टोटल सेवन, तो ना सिक्स ऑप्शन में है ना सेवन है, ठीक है। तो हम लोग ऐसे में क्या करेंगे, आप लोग हो सके एग्जामिनेशन में भी इस प्रकार का क्वेश्चन आ सकता है, तो देखिएगा आप लोगों का जो नियरेस्ट होगा, ठीक है, क्योंकि हम लोग सिक्स सेवन बोल रहे हैं तो सिक्स सेवन के नियरेस्ट में देखिएगा ऑप्शन डी है टेन, तो हम लोग इसे मान सकते हैं, आप लोग इसे कर सकते हैं, ठीक है। कहीं भी उल्लेख नहीं किया गया है, ठीक है, लेकिन जितनी बार गया उसको काउंट करने से वो सेवन टाइम्स होता है, ठीक है, सात बार गया वो सात वॉच मेकर के पास, ऐसा करके। तो फिर भी जब ऑप्शन में नहीं दिया गया है तो आप लोग नियरेस्ट वाला सेलेक्ट कीजिएगा। कोई भी क्वेश्चन हो इस प्रकार से आप लोग अलग दूसरे ये में भी करते हैं तो नियरेस्ट वाला ही इस प्रकार से सेलेक्ट कीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स क्या बोल रहा है, the author Bertrand Russell wants to get rebirth with special skills and power, magic, wealth, peace. लेखक बर्ट्रेंड रसल जो है वो वांट्स टू गेट रीबर्थ, ठीक है, वो पुनर्जन्म चाहते हैं, वो किस माने कैसी क्वालिटी के साथ, स्पेशल स्किल्स होने चाहिए एंड और क्या होने चाहिए, तो स्पे, स्पेशल स्किल्स एंड पावर, ठीक है। ये देखिएगा आप लोग पोएट्री में पढ़िएगा तो उसमें पाइथागोरस पावर की बात की गई है। So the right answer is option number A. Question number thirty seven, what was the second passion of the author in My Three Passion. My Three Passion जो पोएट्रीज है एसे, ठीक है, तो उसमें जो है लेखक के द्वारा मतलब आ, किसको सेकंड पैशन उसका बतलाया गया है। तो आपने यदि पढ़ा होगा ये लेखक के बारे में और इसके जो <clears throat> वर्क है इससे रिलेटेड। तो आपने देखा होगा लेखक के द्वारा सबसे पहला जो फर्स्ट पैशन जो सेट वन में पूछा गया था that is related to love, ठीक है, and second is related to knowledge. दूसरा जो पैशन है वो नॉलेज से रिलेटेड है, ये फर्स्ट हो गया, ये सेकंड हो गया। और लेखक का जो थर्ड पैशन था that is पिटी, ठीक है, पिटी फॉर मैनकाइंड ऐसे करके था, तो थर्ड पिटी। तो फर्स्ट सेट में देखिएगा आप लोगों को लव से पूछा था, सेकंड सेट में देखिएगा सेकंड पैशन पूछा है, तो इसमें राइट आंसर हमारा नॉलेज हो जाएगा। और थर्ड हो सके आप लोगों को एग्जाम एग्जामिनेशन में फर्स्ट सेकंड ना पूछकर थर्ड पूछते, ठीक है, तो उसके लिए भी रेडी रहिएगा आप लोग कि होने से आप लोग पीटी को सेलेक्ट कीजिएगा, ठीक है, पीटी फॉर मैनकाइंड। तो इसका थर्टी सेवन का आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा नॉलेज, ठीक है, option A is our correct answer. Thirty eight, how have the tribal verse been transmitted from generation to generation, ठीक है, ट्राइबल वर्स जो है वो कैसे जनरेशन, एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन तक वो ट्रांसमिट होता है, मतलब ट्रांसफ़र होता है, ठीक है, कैसे पहुंचता है, तो ओरली बोला जा रहा है या रिटर्न फॉर्म या बोथ ए एंड बी। तो देखिएगा जितने भी ट्राइबल वर्स हैं वो ज़्यादातर आप लोगों का ट्रांसमिटेड हुए हैं एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन, that is orally, ठीक है, मौखिक तौर पर, ठीक है। रिटर्न फॉर्म रिटर्न ज़्यादातर हमें नहीं मिलता है और ये भी एक कारण है कि हमारे जो ट्राइबल वर्स हैं, जो भी कल्चर है, लैंग्वेजेस हैं या जो भी मतलब है संस्कृति हमारी, वो धीरे धीरे ख़त्म होती जा रही है, ठीक है, लुप्त होती जा रही है। अभी देखिएगा आए दिन आप लोग हमारे गांव घर में जैसे शादी ब्याह वगैरह कुछ भी फंक्शंस वगैरह होते हैं तो देखिएगा सब मतलब डीजे साउंड वगैरह लगा देते हैं और उसी का म्यूज़िक पे सारा प्रक्रिया ख़त्म हो जाता है, ठीक है। लेकिन पहले क्या होता था कि गांव की जो बड़ी बुजुर्ग महिलाएं हैं, हमारी मम्मी दादी लोग हैं, ठीक है, मामी मौसी फूआ जो भी है, वो सारे लोग मिलजुल कर एक साथ जो है उस फंक्शन से रिलेटेड जो है सॉन्ग माने वो रिसाइट करते थे, गाया करते थे, ठीक है। लेकिन अभी आजकल वो सब नहीं देखिएगा, वो डीजे साउंड ले आए हैं और उसी को बजा रहे हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से, और ये भी एक कारण है कि हम लोग का वो जो कल, कल्चर है वो ख़त्म होते जा रहा है, ठीक है। तो रिटर्न फॉर्म हमें ज़्यादातर नहीं मिलता है। वो कैसे ट्रांसमिट हुआ, एक जनरेशन, एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन ओरली, ठीक है। Option A is our correct answer. Question number thirty nine, second last question, where is Munda tribe found? Munda tribe कहाँ पाई जाती है? केरला, पंजाब, झारखंड, गुजरात। तो देखिएगा हम लोग के झारखंड में ये बहुतायत मात्रा में मुंडा जनजाति पाई जाती हैं, ठीक है। तो मुंडा ट्राइब जो है वो राइट आंसर ऑप्शन सी, ठीक है, कहाँ? झारखंड में। फोर्टी, who was Birsa Munda, ठीक है, ये क्वेश्चन तो आप लोग मतलब क्या बोलेंगे, नहीं पढ़े वो चैप्टर फिर भी बना लोगे। बिरसा मुंडा जी कौन थे? फ्रीडम फाइटर थे, पॉलिटिशियंस थे, या फिर टीचर थे, या नन ऑफ द एबव? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आप लोगों का फ्रीडम फाइटर थे, ठीक है, स्वतंत्रता सेनानी जिसको बोलते हैं हम लोग, स्वतंत्रता सेनानी थे।
ठीक है, Birsa Munda. So learners, these are the important 40 questions related to the model question set 2, ठीक है, गिवन बाय झारखंड एजुकेशनल, ठीक है, <clears throat> Jharkhand council of educational research and training, वहाँ से दिया गया था ये। आई होप आप लोगों को ये सेट पसंद आया होगा, और फिर भी आप लोगों को यदि कुछ डाउट होंगे, कुछ क्वेरीज होंगे, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में इस चीज़ को ज़रूर मेंशन कीजिएगा, मैं उसे सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। So learners, for the next video please stay connected with our channel EDUWIZ PAWAN and please like, share, subscribe our channel. Thank you.